नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी UP triple S C P E T की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की इस महत्वपूर्ण पुस्तक को ले सकते हैं। इसमें ओ एम आर पत्रक भी दिया हुआ प्रैक्टिस करने के लिए और यहाँ पर इक्कीस सौ से ज़्यादा प्रश्नोत्तर दिए गए हैं, चौदह व्याख्यात्मक हल परिदर्श यानी कि मॉडल पेपर भी हैं और पिछले साल का सॉल्व पेपर भी है। यूपी ट्रिपल एस सी का जो पैटर्न है, जिस हिसाब से क्वेश्चन बनते हैं उसी के हिसाब से पुस्तक तैयार, तैयार की गई है। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की ये महत्वपूर्ण पुस्तकें मिल जाएंगी और अगर आप लोग ऑनलाइन इत्यादि मंगवाना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। लेखपाल भर्ती के अलावा भी सरस्वती प्रकाशन की बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, चाहे वो Railway Group-D की हो, चाहे वो कांस्टेबल भर्ती की हो या TGT और पीजीटी की हो। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचनाओं को। और सबसे पहली जो सूचना है वो ऐडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम इसी हफ्ते। काफ़ी दिनों से इस तरीके की सूचनाएं आ रही हैं इसी हफ्ते लिख करके, लेकिन परिणाम आता नहीं है। और इसके लिए भी हाल ही में विद्यार्थियों ने धरना प्रदर्शन भी किया था। तो ये कहा गया था कि ये इसका प्रस्ताव बना करके हमने शासन को भेज दिया है, शासन जब मंजूरी देगा तभी परिणाम जारी किया जाएगा। फिलहाल यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रदेश के जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम इसी सप्ताह घोषित होने की पूरी संभावना है। उम्मीद जताई जा रही है कि सत्रह अगस्त को हाईकोर्ट में सुनवाई से पहले परिणाम जारी हो जाएगा। पीएनपी को सिर्फ शासन की अनुमति का इंतजार है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक के पंद्रह सौ नब्बे और प्रधानाध्यापक के तीन सौ चार पदों के लिए अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को परीक्षा कराई गई थी। पंद्रह नवंबर को भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी किया गया था, लेकिन कुछ अभ्यर्थी घोषित परिणाम से असंतुष्ट थे। अभ्यर्थियों का आरोप था कि परिणाम में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है और इस पर हाईकोर्ट ने पुनर्मूल्यांकन का आदेश दिया था। इस पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने पुनर्मूल्यांकन करवाया। संशोधित परिणाम जारी करने को लेकर के पिछले दिनों अभ्यर्थियों ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी का घेराव किया था और सचिव ने आश्वासन दिया था कि संशोधित परीक्षा परिणाम जारी करने के लिए शासन को प्रस्ताव बनाकर के भेज दिया गया है। माना जा रहा है कि जल्द ही भर्ती परीक्षा का परिणाम अब जारी हो जाएगा। वहीं पर राजस्थान हाईकोर्ट से भर्ती निकली है और लिखा कनिष्ठ न्यायिक सहायक के खाली पदों पर दो हज़ार सात सौ छप्पन पदों पर भर्ती। इसके बाद में आज के समाचार पत्रों में एक हाई कोर्ट से भर्ती आई है राजस्थान से दो हज़ार सात सौ छप्पन पदों पर। और यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है कि न्यूनतम आयु अठारह वर्ष से अधिकतम आयु चालीस चालीस वर्ष और पात्रताएं हैं उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या समकक्ष डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा अभ्यर्थियों के पास कंप्यूटर से संबंधित बेसिक ज्ञान भी होना चाहिए। चयन का तरीका यहाँ पर बताया गया है कि अभ्यर्थियों के चयन का तरीका परीक्षा एवं कंप्यूटर टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। लिखित परीक्षा में सभी प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, जिसके लिए कुल तीन सौ अंक निर्धारित हैं। लिखित परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी और सामान्य ज्ञान से प्रश्न पूछे जाएंगे। कंप्यूटर टेस्ट में दो पेपर होंगे, पेपर फर्स्ट में स्पीड टेस्ट और पेपर, पेपर सेकंड में एफिशिएंसी टेस्ट का आयोजन होगा। आवेदन की लास्ट डेट 22 सितंबर की गई है और यहाँ पर आप लोग वेबसाइट देख सकते हैं H C R A J dot N I C dot in. तो यहाँ पर जाइए, ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और अगर आप योग्यता रखते हैं तो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से भी 611 पदों पर वैकेंसी निकली है मेडिकल ऑफिसर की। इसकी भी आप लोग देख लीजिए विस्तृत नोटिफिकेशन और अगर आप लोग योग्यता रखते हैं तो इसके लिए भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट है 2 सितंबर 2022। इसकी योग्यता यहाँ पर ये लिखी हुई है, थोड़ी सी बातें हैं, जैसे लिखा है कि मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आयुर्वेदिक पद्धति में डिप्लोमा या स्नातकोत्तर की डिग्री होनी चाहिए। राज्य के आयुर्वेदिक और एलोपैथिक चिकित्सालय या औषधालय में न्यूनतम छः महीने का व्यावसायिक कार्यानुभव भी होना चाहिए। जेईई मेंस के नतीजे घोषित कर दिए गए हैं। 24 छात्रों को 100 परसेंटाइल मिला है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित जेईई मेंस 2022 के नतीजे सोमवार को घोषित हो गए हैं। इसमें 24 परीक्षार्थियों को 100 परसेंटाइल मिले हैं। एनटीए के मुताबिक परीक्षा में पूरे 100 परसेंटाइल हासिल करने वालों में पाँच पाँच परीक्षार्थी आंध्र प्रदेश व तेलंगाना की हैं। राजस्थान तीसरे स्थान पर रहा। यूपी के दो परीक्षार्थियों ने 100 परसेंटाइल प्राप्त किए। जेईई मेंस जो विद्यार्थी पास करते हैं, ये विद्यार्थी जितने भी बड़े संस्थान हैं इंजीनियरिंग के, जितने भी एन आई टीज़ हैं, जैसे M N N I T, इस तरीके के जितने भी स्टेट में एन आई टीज़ हैं पूरे इंडिया में, वहाँ पर एडमिशन लेते हैं। जेईई मेंस के बाद में जेईई एडवांस होता है, जिसके द्वारा फिर आईआईटी में भी विद्यार्थी एडमिशन लेते हैं। अगली सूचना यूपी ट्रिपल एस सी की है, जिसके बारे में मैंने कल भी आप लोगों को जानकारी दी थी कि लिखा परिणाम की मांग को लेकर के अभ्यर्थियों ने किया प्रदर्शन। परीक्षा परिणाम घोषित करने करके भर्ती प्रक्रिया पूरी किए जाने की मांग को लेकर के सोमवार को सहायक सांख्यिकी व शोध अधिकारी एएसओ 2019 के अभ्यर्थियों ने पिकअप भवन पर स्थित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना था कि विज्ञापन निकले तीन वर्ष हो गए हैं, लेकिन अभी तक भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है। कोरोना के कारण इसकी लिखित परीक्षा 22 मई 2022 को हुई थी। अभ्यर्थी प्रवीण मौर्य का कहना है कि आयोग जल्द परिणाम जारी करे और नियुक्ति प्रदान करे। यह भर्ती स्वास्थ्य विभाग के तहत की गई है। तो अभी इसमें थोड़ा सा समय लगेगा। कल वार्ता भी थी और विद्यार्थियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी, मैंने इसके बारे में आप लोगों को बताया था। क्योंकि प्रतिनिधिमंडल को बुला करके और सबसे वार्ता करना संभव नहीं था और उन्होंने सभी भर्तियों के बारे में जो भी विद्यार्थी आए थे उनसे वार्ता की और उनको आश्वासन दिया। एएसओ के विद्यार्थियों से ये कहा है कि अभी दो तीन परिणाम जारी होंगे और आपका जो परिणाम है, फाइनल परिणाम, वो पंद्रह सितंबर के बाद जारी हो सकेगा। इसके बारे में मैंने कल एक विस्तृत वीडियो भी बनाया था और बहुत सारी कल छात्राएं भी आई थी स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम की, और उन छात्राओं के बहुत ज़्यादा आरोप थे कि भर्ती में अनियमितता हुई है। बहुत सारी ऐसी छात्राएं हैं जिनके संतावन नंबर हैं, अंठावन नंबर है, छप्पन नंबर हैं और बताया जा रहा है कि जनरल का कट ऑफ पचास है, तो उनका ये कहना था कि हमारा चयन नहीं हुआ है और वो सभी छात्राएँ कोर्ट जाने वाली हैं। कल इन्होंने नई भर्ती के बारे में भी बताया कि एक दो नई भर्तियां हैं जो पीईटी दो हज़ार इक्कीस के तहत आ सकती हैं। और एक तो एजीटीए के बारे में बताया, चर्चा की उन्होंने, और एक वैकेंसी थी अकाउंट ऑडिटर की, अकाउंट ऑडिटर के बारे में भी उन्होंने बताया। ये देखिए जूनियर असिस्टेंट के जो छात्र थे वो भी गए थे और यहाँ पर लिखा हुआ कि परिणाम जारी करने को लेकर के कनिष्ठ सहायकों का धरना, अंतिम परिणाम जारी किए जाने की मांग को लेकर सोमवार को कनिष्ठ सहायक भर्ती 2019 के चयनित अभ्यर्थियों ने पिकअप भवन स्थित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में धरना दिया। अभ्यर्थियों ने बताया कि भर्ती का विज्ञापन निकले साढ़े तीन वर्ष बीत गए और अंतिम परिणाम अभी भी अटका हुआ। बात करते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। सुखबुगाहट फिर से शुरू हो गई है, छात्र आंदोलन की रणनीति बना रहे हैं। डीएलएड के छात्र इसकी मांग कर रहे हैं। यहाँ पर लिखा है कि डीएलएड के प्रदेश अध्यक्ष रजत सिंह ने लिखा है कि मुझे पता है कि जो करने जा रहा हूँ, ये जो छात्र हैं वो प्रयागराज से लिखा हुआ है बारह अगस्त को चंद्रशेखर आजाद पार्क प्रयागराज से पैदल तिरंगा यात्रा निकाल करके लखनऊ जीपीओ पार्क में संतानवे हजार शिक्षक भर्ती वालों का तिरंगा फहरेगा। तो शिक्षक भर्ती की जो मांग है वो फिर से शुरू हो गई है, देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन अभी इसमें एक अड़ंगा है बीएड वाला, अभी यही तय नहीं है कि बीएड प्राथमिक में है या नहीं है, और बिना इसका निर्णय हुए पीएनपी अभी शिक्षक भर्ती नहीं निकाल सकता, ना ही शासन इसको निकाल सकता है। जब भी कोई विज्ञापन निकाला जाता है, कुछ भी होता है, तो उसकी एक लिए विधिक राय ली जाती है। तो विधिक राय जब ली जाएगी तो इस पर यह निर्णय लिया जाएगा कि आखिरकार बीएड को शामिल किया जाए या ना शामिल किया जाए। चूँकि पिछला जो बीएड है टीईटी में ही रोक दिया गया है, राजस्थान में भर्ती में रोक लगा दी गई है और उसी के द्वारा बीएड बीएड पर भी रोक लगाई जा सकती है। तुरंत जैसे मान लीजिए अगर सरकार ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन निकाला, वैसे ही आज का दाखिल कर दी जाएगी डीएलएड के द्वारा। जैसे ही आज का टीईटी में दाखिल कर दी गई है कि राजस्थान में जब बाहर कर दिया गया बीएड को तो यहाँ पर कैसे शामिल किया जा सकता है, और इस आधार पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो मुझे लगता है कि मांग तो जायज़ विद्यार्थियों को करनी ही चाहिए, क्योंकि सरकार इतनी जल्दी वैसे भी शिक्षक भर्ती निकालने वाली नहीं है। लेकिन ये एक अड़ंगा है। फिलहाल बीएड वर्सेस बीटीसी मामले की सुनवाई सत्रह अगस्त को है और ये अपडेट है शिक्षक भर्ती की। देखते हैं क्या होता है। जो भी अपडेट्स होंगे मैं आपको चैनल के माध्यम से बता दूंगा। और अगली जो सूचना है कि भारत कल शानदार बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और न्यूजीलैंड को पीछे कर दिया। भारत का अब चौथा स्थान हो गया है। टोटल पदक भारत के इकसठ हैं और 22 गोल्ड भारत ने जीते हैं। कल पांच स्वर्ण भारत ने जीते हैं। यूजीसी नेट स्थगित कर दी गई है। ये देखिए यहाँ पर लिखा है बारह से लेकर के चौदह अगस्त के बीच में होने वाली यूजीसी नेट अब बीस से लेकर के तीस सितंबर के बीच में होगी। तो ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।